Ram Ram, जय हिंद। upsc, जितने लोग भी upsc कर रहे हो मेरी बात से रिलेट करोगे, या फिर जितने लोग को भी ये लगता है कि upsc तो एक तैयारी है जैसे बाकी अदर एग्जाम होते हैं, उनके ऊपर भी हम थोड़ी सी बातचीत करेंगे। upsc के बारे में अगर सच में जानना है तुम्हें कि upsc क्या है, upsc किस लेवल की चीज़ें देता है, तो एक बार ओल्ड जो राजेंद्र नगर है, ठीक है, ओल्ड राजेंद्र नगर और मुखर्जी नगर, इन दो जगह पे एक बार विजिट करके ज़रूर आना। ओल्ड राजेंद्र नगर और मुखर्जी नगर। हम यहाँ पे कुछ एक बिटर ट्रूथ के बारे में बात करेंगे जो कि आंखें दिमाग सब खोल देंगे। देखो, upsc की तैयारी के लिए एक हम हमेशा बोलते हैं ये जर्नी है, ये एक तरीके से ट्रॉमा है, और ये ट्रॉमा जो कोई झेल गया हंसते हंसते उसकी नैया पार है। क्योंकि देखो ये ट्रॉमा इसलिए है, यहाँ पे आप अकेले एक हॉस्टल के कमरे में रहते हो जाके, ठीक है, आप अकेले गए इस हॉस्टल के कमरे में रहे जाके, ठीक। अब यहाँ पे जिस जब आप बाहर निकलते हो, मान लो आप एक किसी छोटे शहर कानपुर, लखनऊ कहीं से गए वहाँ पे, ठीक है। अब जब वहाँ पे हॉस्टल में रह रहे हो, तुम किसी दिन चाय पीने या जहाँ भी बाहर निकले, तुम देख रहे हो कि दस हजार लड़का जो है, दस हजार लड़का या लड़की सिर्फ तुम्हारे ही एरिया में तैयारी कर रहा है। दस हजार लड़के लड़कियां जो हैं वो तुम्हारे एरिया में ही है जो तैयारी कर रहे हैं। और तैयारी भी किस चीज़ की कर रहे हैं, जिस चीज़ की तैयारी तुम कर रहे हो, जिस चीज़ के पीछे तुम भाग रहे हो वो भी उसी चीज़ के पीछे भाग रहे हैं। तुम जितनी मेहनत कर रहे हो वो भी उतनी ही मेहनत कर रहे हैं। अब उन दस हजार को काट के तुम्हें अपनी एक सीट लेनी है। ये ट्रॉमा समझने की कोशिश कर रहे हो। अभी तक तो क्या था कि तुम स्कूल में पढ़े, तुम घर पे पढ़े, तुम शेर थे अपने, ठीक है, तुम मोहल्ले के शेर थे, तुम अपने एरिया के शेर थे। लेकिन जैसे तुम वहां पे पहुंचते हो तुम देखते हो यार मेरी तरीके दस हजार दिग्गज यहाँ पे मौजूद है, अब इनके बीच में अपनी एक जगह बनानी वो कैसे बनेगी। तो वो फर्स्ट ट्रॉमा वहां पे आता है जिसको हम लोग बोलते हैं सेल्फ डाउट, कि नौकरी लगेगी कि नहीं लगेगी। सेल्फ डाउट वही होता है तभी आता है जब तुम्हें लगता है कि यार सब पढ़ तो रहे मेरे बराबर, पहली चीज। दूसरी बात यहाँ पे सबसे पहला बात तो यही हो गया कि इतनी सारी भीड़ देख के और मोटिवेशन दे दिया जाता है कि भीड़ से मत डरो। कैसे ना डरो, जब सब एक ही तैयारी कर रहे हैं, हम भी वही तैयारी कर रहे हैं, पढ़ भी वो बराबर रहे। दूसरी चीज, upsc तैयारी मांगती है क्या, आइसोलेशन। आइसोलेशन में कई बार क्या होता है कि हम बोर होते हैं, हमें क्या होती है, बोरियत होती है, हम क्या होते हैं, फैमिली से दूर होते हैं, हम क्या होते हैं, हम किसी रिलेशनशिप में नहीं आ सकते हैं। अब ऐसा कोई ज़बरदस्ती नहीं है कि नहीं आना है, लेकिन हम मना करेंगे कि ना हो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि वो टाइम मांगता है रिलेशनशिप में। अब तुमने यहाँ पे क्या किया, तुमने यहाँ जो अपना इमोशनल एंगल था उसको ख़त्म कर दिया, इमोशनल एंगल जो था उसको ख़त्म कर दिया। क्योंकि अगर तुम बाईस तेईस चौबीस की उम्र में तैयारी करने पहुंचे हो, ठीक है, तो जाहिर सी बात है कि तुम्हारी कुछ ना कुछ तो फीलिंग होंगी, क्योंकि उस समय तो टेस्टोस्टेरोन भी हाई रहता है। तो ये जो फीलिंग्स हैं इसकी वजह से कहीं ना कहीं तो तुम्हारा अटैचमेंट भी हो रहा होगा। लेकिन अगर तुम एक सीरियस एस्पिरेंट हो, एक सीरियस कैंडिडेट हो, तुम्हें पता है कि यहाँ पे मेरा टाइम जाएगा, तो तुम हो सकता है उससे दूर हो जाओ।
बहुत से लोग हो जाते हैं, बहुत से नहीं होते, वो अपनी अलग चॉइस है। लेकिन हम यहाँ पे एक जनरल अगर बात करें तो हो सकता है तुम उससे दूर हो जाओ। तो यहाँ पे तुमने अपने इमोशनल एंगल को भी खत्म कर दिया, तुम अपनी फैमिली के फंक्शन में, गैदरिंग में नहीं शामिल हो रहे, वहाँ पे वो चीज़ें तुमने खत्म कर दी। तुमने अपनी लाइफ की 90% जो चीज़ें थी जहाँ पे तुम्हें थोड़ा सा तुम्हारा जो डोपामिन मिलता है तुमको, वो सब चीज़ें तुमने खत्म कर दी। तो जाहिर सी बात है जो 10% का एरिया अपना बचा है वो ट्रॉमा ही तो है। लेकिन बस इसी ट्रॉमा से जो निकलता है वो upsc क्रैक करता है। और एक चीज़ और बता दें, ये जो 10% ट्रॉमा की हम बात कर रहे हैं, ये जो चीज़ें हमने गिनवाई हैं, ये 10% ट्रॉमा सिर्फ 1% लोग ही झेल पाते हैं, 1 या 2% लोग, बाकी सब इसमें इस ट्रैप में फंस जाते हैं। जो भी ये तुम देख रहे हो, ये आइसोलेशन को छोड़ दें, फैमिली, रिलेशनशिप, इमोशनल एंगल, इस ट्रैप में फंस जाते हैं और वो फंसे रहते हैं, जिससे उनके लगते हैं 5 साल, 6 साल, 7 साल, और वो तैयारी करते करते उनकी ज़िंदगी वहीं पे निपट जाती है। इसलिए जब भी upsc में उतरो, सबसे पहले तो एक महीना तक सोच लो क्यों उतरना है, उसके बाद उतरना। Ram Ram, जय हिंद।